भारत का ऐसा कोई राज्य नहीं है जहाँ घुसपैठ नहीं हो रही है, धर्मांतरण नहीं हो रहा और जनसंख्या विस्फोट नहीं हो रहा है। भारत का ऐसा कोई जिला नहीं है जहाँ घुसपैठ नहीं हो रही है, धर्मांतरण नहीं हो रहा, जनसंख्या विस्फोट नहीं हो रहा है। आप जहाँ रहते हैं अपने आसपास पता कर लीजिए, आपके क्षेत्र में भी, आपके थाने में भी, आपके ब्लॉक में भी, आपके एरिया में, आपके वार्ड में भी, आपके ग्राम सभा में भी घुसपैठ भी हो रही है, धर्मांतरण भी हो रहा है, जनसंख्या विस्फोट भी हो रहा है। भारत में कुल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश, यानी टोटल संख्या है 36। इस 36 में से 9 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की पूरी तरीके से डेमोग्राफी बदल चुकी है। 9 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में हिंदू खत्म हो चुके हैं। भारत में कुल 800 जिले हैं इस समय। इस 800 जिलों में से 200 जिलों में हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख खत्म हो चुके हैं। भारत में कुल 6000 तहसीलें हैं। 6000 तहसीलों में से 1500 तहसीलों में बहुत तेजी के साथ पलायन हो रहा है, वहाँ डेमोग्राफी बदल चुकी है और मूल कारण है जनसंख्या विस्फोट, धर्मांतरण और घुसपैठ। तो धर्मांतरण, घुसपैठ, जनसंख्या विस्फोट के कारण सभी तहसीलों की डेमोग्राफी बदल रही है, सभी जिलों की डेमोग्राफी बदल रही है, सभी राज्यों की डेमोग्राफी बदल रही है। 9 राज्यों में खत्म हो चुके हैं, 200 जिलों में खत्म हो चुके हैं, 1500 तहसीलों में खत्म हो चुके हैं। भारत के बॉर्डर पे टोटल 300 तहसीलें हैं, उन 300 की 300 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। मूल कारण है घुसपैठ, धर्मांतरण और जनसंख्या विस्फोट। आप अपने लोकसभा की 1999 की वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए। 1999 में लोकसभा चुनाव हुआ था, अभी 2024 में लोकसभा चुनाव हो रहा है। 25 साल पुरानी यानी 1999 की लोकसभा की वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए और आज की वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए, आपके आंख कान खड़े हो जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा इतना तेजी के साथ डेमोग्राफी बदली कैसे। आप अपने विधानसभा की करंट वोटर लिस्ट और 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए। आप अपने वार्ड की जो पार्षद और प्रधान का जब चुनाव होता है, जो वोटर लिस्ट बनती है, उस वोटर लिस्ट को अभी चेक कर लीजिए और 25 साल पुरानी वोटर लिस्ट चेक कर लीजिए। आपको समझ में आएगा कि आपके आसपास भी बहुत तेजी के साथ डेमोग्राफी बदल रही है और इस डेमोग्राफी बदलने का मूल तीन ही कारण है: रोहिंग्या बांग्लादेशी घुसपैठ, साम दाम दंड भेद द्वारा धर्मांतरण और जनसंख्या विस्फोट। अगर इस तीनों को नहीं रोका गया तो भारत बर्बाद हो जाएगा। जैसे दुर्योधन का ननिहाल गंधार अफगानिस्तान बन गया, राजा भरत का ननिहाल कैके पाकिस्तान बन गया, पूर्वी बंगाल बांग्लादेश बन गया और भारत के 9 राज्यों की पहले बदली चुकी है। आने वाले 20 से 25 साल में पूरे भारत में हाहाकार मच जाएगा। इसलिए मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, इस बार आंख बंद करके वोट मत करिए। वोट जरूर करिए, 100% वोट करिए, सारे दोस्तों को कहिए वोट करें, सारे यारों रिश्तेदारों को कहिए वोट करें, लेकिन जाति भाषा क्षेत्र के आधार पर वोट मत करिए। ब्राह्मण बन के, क्षत्रिय बन के, वैश्य बन के, दलित बन के वोट मत करिए। अगर आप जातियों के आधार पर बटे रहेंगे, कहेंगे मैं तो पांडे हूं, मैं शुक्ला हूं, मैं तिवारी हूं, मैं मिश्रा हूं, मैं उपाध्याय हूं, मैं पाठक हूं, मैं दीक्षित हूं, मैं जोशी हूं और मैं अपने जाति वाले को वोट करूंगा, आप कहेंगे, नहीं नहीं, मैं तो ओबीसी हूँ, मैं अपने ओबीसी वाले को वोट करूँगा, मैं पटेल बन के वोट करूँगा, पाटिल बन के वोट करूँगा, शिंदे बन के वोट करूँगा, पवार बन के वोट करूँगा, देशपांडे बन के वोट करूँगा, कुनबी बन के वोट करूँगा, तेली बन के वोट करूँगा, तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। अगर आप सोचेंगे, नहीं नहीं, मैं तो हरिजन हूँ, मैं तो पासवान हूँ, मैं तो जाट हूँ, मैं तो जाटव हूँ, ऐसे अगर वोट करेंगे बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। वोट उसे करिए जो धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून बनाए, जो जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाए, जो घुसपैठ नियंत्रण कानून बनाए। वोट उसे करिए जो समान शिक्षा लागू करे, समान नागरिक संहिता लागू करे और समान धर्मस्थल संहिता लागू करे। वोट उसे करिए जो पूरे देश के बॉर्डर पे चारों तरफ ऊँची दीवार बना दे। वोट उसे करिए जो घुसपैठियों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने, उनकी नागरिकता खत्म करने और उनको आजीवन कारावास फांसी देने के लिए कानून बनाए। वोट उसे करिए जो धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून बनाए और धर्मांतरण कराने वाले मिशनरी और जिहादियों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने, उनकी नागरिकता खत्म करने, उनको आजीवन कारावास फांसी देने के लिए कानून बनाए। एक बार याद, एक बात याद रखिएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज ने धर्म रक्षा के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया था। संभाजी महाराज को 29 दिन तड़पा तड़पा के मारा गया था। हमारे बंदा बहादुर सिंह की किस तरीके से हत्या की गई थी, हमारे गुरु तेग बहादुर की कैसी हत्या हुई थी, गुरु गोविंद सिंह ने अपना सर्वोच्च सर्वस्व जो है सनातन धर्म के लिए अपना बलिदान कर दिया था। वीर सावरकर जी को देखिए, एक से बढ़कर भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, एक से बढ़कर एक हमारे हमारे पूर्वज हैं। उन्होंने सब कुछ बलिदान कर दिया। क्यों? क्योंकि हमारी सनातन संस्कृति बची रहे, हमारा सनातन धर्म बचा रहे, हमारी नारी तो नारायणी की सोच बची रहे, हमारी वसुधैव कुटुंबकम की सोच बची रहे। और बहुत बड़ा खतरा आ चुका है। ये खतरा ऐसे नेताओं के तूतू मैमे करने से नहीं खत्म होगा। जो सनातन संस्कृति के लिए खतरा है, जो ये डेमोग्राफी बदल रही है ना, ये टीवी पे डिबेट करने से, नेताओं के भाषण देने से, तूतू मैमे करने से, आरोप प्रत्यारोप करने से, नूरा कुश्ती करने से, बतौलेबाजी से नहीं रुकेगी। ये फालतू वाली बतौलेबाजी करने से न धर्मांतरण रुकेगा, ना घुसपैठ रुकेगी, ना जनसंख्या विस्फोट रुकेगा। इसके लिए कठोर कानून बनाना पड़ेगा। हमारी यंग जनरेशन को नशे में ढकेला जा रहा है, पूरे यंग जनरेशन बर्बाद होती जा रही है। वो तूतू मैमे करने से नहीं रुकेगा, नशे के खिलाफ कठोर कानून बनाना पड़ेगा। ये हमारी पूरी यंग जनरेशन को अश्लीलता में ढकेला जा रहा है। फेसबुक रील पे आप देख रहे हैं कैसी अश्लीलता अश्लीलता परोसी जा रही है। वो तूतू मैमे करने से, आरोप प्रत्यारोप करने से, नूरा कुश्ती करने से, बतौलेबाजी से नहीं रुकेगी। कठोर कानून बनाना पड़ेगा। ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान कठोर कानून से नहीं हो सकता। अगर भारत में धर्मांतरण है लेकिन चीन में नहीं है, इसका मतलब हमारा कानून घटिया है, चीन का कानून अच्छा है। भारत में अवैध घुसपैठ हो रही, रोहिंग्या बांग्लादेशी आ रहे हैं, लेकिन ये दुबई नहीं जाते, कुवैत नहीं जाते, चीन नहीं जाते, सिंगापुर नहीं जाते, इसका मतलब उनका कानून अच्छा है, हमारा कानून घटिया है। अगर भारत में लोग वीजा लेके आ रहे हैं यूरोप और अमेरिका से और आके यहाँ पे आदिवासी एरिया में जाके क्रिश्चियन मिशनरीज वहाँ पे कन्वर्ट कर रही हैं, इसका मतलब हमारा वीजा सिस्टम गड़बड़ है और हमारे पास धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून नहीं है। अगर भारत में लव जिहाद हो रहा है, चीन में नहीं हो रहा है, तो हमारा कानून घटिया है। अगर भारत में लैंड जिहाद हो रहा है, चीन में नहीं हो रहा है, तो हमारा कानून घटिया है।
भारत में सड़क के किनारे, हाईवे के किनारे, एयरपोर्ट के किनारे अवैध कब्जा होता जा रहा है, रेलवे लाइन किनारे अवैध कब्जा होता जा रहा है, लेकिन चीन में नहीं हो रहा है। इसका मतलब हमारा कानून घटिया है, कानून का खौफ नहीं है। अगर उत्तराखंड के जंगलों में आग लगा दिया जाता, लेकिन चीन के जंगलों में कभी आग नहीं लगाई जाती, इसका मतलब हमारे देश में कानून का खौफ नहीं। अगर हमारे यहाँ नेहा की टुकड़े टुकड़े करके हत्या कर दी जाती है, कमलेश तिवारी का गला रेत कर हत्या कर दिया जाता है, कभी इनको मारते हैं, कभी उनको मारते हैं, कभी उनको मारते हैं, हर हफ़्ते कोई इनको जहादी हत्या होती है। इसका मतलब न शिक्षा में संस्कार है, न कानून का खौफ है। चाहे हमारे यहाँ कन्हैया तेली को मारा गया हो, उमेश कोल्हे को मारा गया हो। और ये जो पॉलिटिकल पार्टियाँ आज आपके पास आ रही है ना, रोटी कपड़ा मकान की बात करने, अरे रोटी कपड़ा मकान, बेरोजगारी, कुपोषण, प्रदूषण, सबका मूल कारण है जनसंख्या विस्फोट। तो अगर हम वास्तव में जो रो, रोटी कपड़ा मकान की बात करती है ना पॉलिटिकल पार्टियाँ, ये कभी जनसंख्या विस्फोट की बात नहीं करती, जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात नहीं करती। जब तक, जबकि जब तक जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं बनेगा तब तक ना गरीबी खत्म होगी, ना भूखमरी खत्म होगी, ना कुपोषण खत्म होगा, ना प्रदूषण खत्म होगा, कुछ खत्म ही नहीं होगा। ये जो आपके पास आ रही ना पॉलिटिकल पार्टी अपनी जाति की बात करने, भाषा की बात करने, वो क्षेत्र की बात करने, कोई मराठावाद फैला रहा है, कोई यादववाद फैला रहा है, कोई एम वाई समीकरण, कोई पी डी वाई समीकरण, कोई पता नहीं कौन तेजस्वी यादव अलग समीकरण चला रहे हैं, स्टालिन परिवार अलग समीकरण चला रहा है, आपका महाराष्ट्र में शरद पवार की एक अलग दुकान चल रही है, जितने दुकानें चला रहे हैं ये केवल और केवल वोट जीवी लोग हैं, नोट जीवी लोग हैं, ये आपकी वोट से सत्ता हथियाना चाहते हैं और सत्ता में फिर माल कमाना चाहते हैं। न इनको भारत से कोई प्रेम है, न भारत की संस्कृति से प्रेम है, न भारत की परंपरा से प्रेम है, न भारत के ज्ञान विज्ञान से प्रेम है। ये जितने वोट वोट जीवी नोट जीवी हो, चाहे वो महाराष्ट्र में छत्रपति ये शरद पवार हो, चाहे तमिलनाडु में स्टालिन हो, चाहे उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव हो, चाहे बिहार में तेजस्वी यादव हो, चाहे बंगाल में ममता बनर्जी हो, कभी इनको सुना आपने इन्होंने गुलामी का नाम हटाने की बात किया हो, गुलामी का निशान निशान हटाने की बात किया हो, गुलामी की कुरीतियाँ खत्म करने की बात किया हो? ये जितने घूम रहे हैं आज की डेट में नए नए नेता बन के आपको जातियों के आधार पर भटका रहे हैं। कभी इन्होंने जनसंख्या नियंत्रण की बात किया, कभी धर्मांतरण नियंत्रण की बात किया, कभी घुसपैठ नियंत्रण की बात किया। ये जितने इस समय घूम रहे हैं उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम तक, छोटी छोटी पार्टी बना के, चाहे अखिलेश यादव हो, चाहे स्टालिन हो, चाहे तेज प्रताप हो, चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे राहुल गांधी हो, कभी इन्होंने बताया कि नौ राज्यों में हिंदू खत्म हो चुके हैं, इसको कैसे रोका जाए? कभी इन्होंने कहा कि 1500 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है? आप जरा सोचिए, 6000 तहसील में से 1500 तहसील यानी 25 परसेंट तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। 800 जिलों में से 200 जिले यानी 25 परसेंट जिलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। टोटल 36 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, उसमें से 9 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की डेमोग्राफी बदल गई, यानी 25 परसेंट राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। 25 साल पहले जो लोकसभा की वोटर लिस्ट थी, आज की वोटर लिस्ट में जमीन आसमान का अंतर आ चुका है। ऐसा कोई वार्ड नहीं है जहाँ डेमोग्राफी नहीं बदल रही है, ऐसा कोई थाना नहीं है जहाँ डेमोग्राफी नहीं बदल रही है, ऐसा कोई तहसील नहीं है जहाँ डेमोग्राफी नहीं बदल रही है, ऐसा कोई जिला नहीं जहाँ डेमोग्राफी बदल रही है, ऐसा कोई राज्य नहीं है जहाँ डेमोग्राफी नहीं बदल रही है। और ये माओवाद, ये कभी अंबेडकरवाद की बात करेंगे, कभी आरक्षण की बात करेंगे, कभी जो है समाजवाद की बात करेंगे, कभी लोहियावाद की बात करेंगे, कभी कोई वाद, कभी वामपंथ की बात करेंगे। लेकिन भारत कैसे बचेगा? भारत की संस्कृति बचेगी, भारत की परंपरा कैसे बचेगी, भारत का ज्ञान विज्ञान कैसे बचेगा, भारत का वेद कैसे बचेगा, भारत का रामायण कैसे बचेगा, भारत की हमारी सनातन परंपरा कैसे बचेगी, उसकी कभी चर्चा नहीं करेंगे। पूरी दुनिया से भगवान भगवान को पूजा करने वाले खत्म हो चुके हैं, याद रखिएगा। आपके आसपास भी पता कर लीजिएगा। अगर अभी भी आप नहीं जागे, जाति भाषा क्षेत्र के आधार पर बटे रहे, तो याद रखना 25 साल के बाद आपकी पीढ़ियां आपको ना गाली देंगी कि हमारा फादर जाति के आधार पर बटा हुआ था, भाषा के आधार पर बटा हुआ था, हमारे पूर्वज बटे हुए थे, उसका परिणाम ये रहा, उनका घर जल रहा है। इसलिए उठ जाइए, सोइए मत, जाग जाइए। आपके फोन में जितने फोन हैं, जितने कांटेक्ट हैं, सबको फोन करिए। फोन करके कहिए इस बार मतदान करना है, उसके बाद जलपान करना है, हंड्रेड परसेंट मतदान करना है और जाति भाषा के आधार पर नहीं, सनातन संस्कृति के लिए मतदान करना है। उठ जाइए, जगिए। आपके मोबाइल में जितने फोन है, एक एक करके सबको फोन करिए, एक एक मिनट के लिए फोन करिए, लेकिन फोन जरूर करिए। सबको एसएमएस डालिए, एसएमएस का कोई चार्ज नहीं है, व्हाट्सएप करने का कोई पैसा नहीं लगता, फोन करने का आउटगोइंग फ्री है, फोन करिए। आपके सोशल मीडिया में जित, अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हैं फेसबुक, वहां लिखिए, वीडियो बनाइए, अपनी बात लिखिए कि मतदान क्यों जरूरी है। अगर घुसपैठ नहीं रोका गया, धर्मांतरण नहीं रोका गया, जनसंख्या विस्फोट नहीं रोका गया, ये पांच करोड़ बांग्लादेशियों के यहां से निकालने के लिए एनआरसी लागू नहीं किया गया, तो याद रखिएगा 25 साल के बाद ये आज के नेता आपका घर बचाने नहीं आएंगे। आपका भी घर जलेगा, आपके रिश्तेदारों का भी घर जलेगा, सबका घर जलेगा 25 साल के बाद। जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हुआ था, दो हज़ार सैंतालीस में फिर विभाजन होगा और फिर कोई रोक नहीं पाएगा आज के नेता अभिनेता। आज अगर कठोर कानून बन गया, आने वाली 25 पीढ़ियां आराम से शांति से रहेंगी, सुरक्षित रहेंगी। आज कानून नहीं बना तो ये नेता तो मौज मस्ती करके भाग जाएंगे, लेकिन आप और हमारा आपका घर फिर जलेगा 25 साल के बाद।